नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं इंडिया नियूस में मैं हूँ आपके सथ कशिश पांडे बॉलिवूट के किंग खान यानि कि शारू खान की फिल्म पठान इन दिनों काफी चर्चा में बने हुई है शारू खान की फिल्म 25 जैन्वरी को रिलीज हुई इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर कई रिकॉर्ड बना दिये हैं फिल्म पठान के अलावा शारू खान जवान और डंकी को लेकर भी इस वक्त सुर्कियों में बने हुए हैं इनी फिल्मों के अलावा शारू खान बॉलिवुड के जाने माने स्टार यानी की सल्मान खान सबके भाईजान की टाइगर 3 में कैमियो करने वाले हैं इस फिल्म में शारू खान और सल्मान खान की जोड़ी एक साथ नज़र आने वाली है एक बब फिर से इस फिल्म में होने वाले शारू खान से cameo से जुड़ी कुछ जानकारी जो है वो लीक हो गई है सल्मान खान और केटरीना कैफ की फिल्म टाइगर थ्री इन दिनों काफी चर्चा में बनी हुई है सल्मान खान की इस फिल्म से जुड़े अभी तक कई अपडेट्स सामने आ चुके हैं इसी भी शारू खान के cameo से जुड़ी खबर सामने आ रही है जो लीक हो गई है इस फिल्म में शारू खान का cameo कैसा होने वाला है इसकी जानकारी जो है वो लीक हो गई है मीडिया रिपोर्ट के मुताविक शारू खान फिल्म में सल्मान खान को जेल से भगाने में मदद करते हुए दिखाई देंगे यहीं टाइगर और पठान की फिल्म में मुलाकात होगी इस जानकारी के सामने आने के बाद फैंस काफी खुश नजर आ रहे हैं शारू खान और दिपिका पादुकोर्ण और जॉन अब्रैम की लीड रोल वाली फिल्म यानि कि पठान जो थी वो काफी जादा उस वक्ट चर्चा में बन गई थी और उसे कई जादा रिकॉर्ड भी बनाए थे इस फिल्म में बॉलिवूड अक्टर सलमान खान ने कैमियो किया था जिसको दर्शकों ने काफी पसंद किया था वही जब पठान में सलमान खान की एंटरी हुई थी तो सिनेमा घरों में फैंस जो थे वो खुशी से जूम उठे थे तो वही सल्मान खान और शारू खान की जोड़ी इस फिल्म में धमाल मचा देती है अब देखना होगा टा derecho 3 में शारू खान और सल्मान खान की जोड़ी क्या कमाल दिखा पाएगी फिल्म टाइगर 3 को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइगा